लेकिन इस बार ये संकट ऐसा है जिसने विश्व भर में पूरी मानव जाती को संकट में डाल दिया है जब प्रथम विश्व युद्ध हुआ था जब वितिय विश्व युद्ध हुआ था तब भी इतने देश युद्ध से प्रभावित नहीं हुए थे जितने आज कोरोना की इस बिमारी से हैं पिछले दो महिने से हम निरंतर दुनिया भर से आ रहे कोरोना वाइरस से जुड़ी चिंताजनक खबरें देख रहे हैं सुन रहे हैं इन दो महिनों में भारत के 130 करोड नागरीकों ने कोरोना जैसी वैश्विक महामरी का डटकर मुकाबला किया है सभी देश्वासियों ने आवश्यक सावधानिया बरतने का भरत्सक प्रयास भी किया है लेकिन बीते कुछ दिनों से एक ऐसा माहोल बन रहा है ऐसा लग रहा है जैसे हम संकर से बचे हुए है ऐसा लगता है सब ठीक है वैश्विक महामारी कोरोना से निश्चिन्त हो जाने की ये सोच सही नहीं है इसलिए प्रत्यग भरत्वासी का सजग रहना सतक रहना बहुत आवशक है साथियों आपसे मैंने जब भी जो भी मांगा है मुझे कभी भी देश वास्यों ने निराश नहीं किया है ये आपके आशिरवात की ताकत है कि हम सम मिल तरके अपने नरधारित लक्षों की तरफ आगे बढ़ रहे हैं प्रयास सफल भी होते हैं आज मैं आप सभी देश वास्यों से 130 करोर देश वास्यों से आप सबसे कुछ मांगने आया हूँ मुझे आपके आने वाले कुछ सब्ताह चाहिए आपका आने वाला कुछ समय चाहिए मेरे पैरे देश वास्यों अभी तक विज्ञान कोरोना महामारी से बचने के लिए कोई निश्चित उपाएं नहीं सुझा सका है और नहीं इसकी कोई वैक्सिन बन पाई है ऐसी स्थिति में हर किसी की चिंता बढ़ने बहुत स्वाभाविक है दुनिया के जिन देशों में कोरोना का वाइरस और उसका प्रभाव ज्यादा देखा जा रहा है वहाँ अध्यान में एक और बात सामने आई है इन देशों में शुरुआती कुछ दिनों के बात अचानक बिमारी का जैसे विस्फोट हुआ है इन देशों में कोरोना से संकरमित लोगों के संख्या बहुत तेजी से बढ़ी है भारत सरकार इस्थीती पर इस वैश्विक महामारी के फैलावे के इस ट्रैक रिकॉर्ड पर पूरी तरह नजर रखे हुए है हाला कि कुछ देश ऐसे भी हैं जिनों ने आवशक निर्ड़े भी किये और अपने यहां के लोगों को जादा से जादा ऐसोलेट करके स्थीती को संभाला है और उसमें नागरीकों की भूमी का बहुत एहम रही है भारत जैसे 130 करोड की आबादी वाले देश के सामने और हम वो देश हैं जो विकास के लिए प्रैतनेशिल देश है और हम जैसे देश पर कोरोणा का यह संकट सामाने बात नहीं है आज जब बड़े बड़े और विक्षित देशों में हम इस वैश्विक महामारी का व्यापक प्रभाव देख रहे हैं पहला संकल्प और दूसरा संयम संकल्प और संयम आज एक सो तीस करोर देश वासियों को अपना संकल्प और द्रड करना होगा कि हम इस वैश्विक महामारी को रोकने के लिए एक नागरिक के नाते अपने कर्तव्यका पालन करेंगे केंद्र सरकार, राज्य सरकारों के दिशान, निर्दोशों का पूरी तरह से पालन करेंगे आज हमें ये संकल्प लेना होगा कि हम स्वयम संक्रमित होने से बचेंगे और दूसरों को भी संक्रमित होने से बचाएंगे साथियों, इस तरह की वैश्विक महामारी में एक ही मंत्र काम करता है हम स्वस्थ तो जग स्वस्थ हम स्वस्थ तो जग स्वस्थ ऐसी स्थिति में जब इस बिमारी की कोई दवा नहीं है तो हमारा खुद का स्वस्थ बने रहना ये सबसे पहली आवश्यक्ता है इस बिमारी से बचने और खुद के स्वस्थ बने रहने के लिए दूसरी अनिवारियता है वो है संयम और संयम का तरीका क्या है बीड से बचना घर से बाहर निकलने से बचना आजकल जिसे सोशिल डिस्टन्सिंग कहा जा रहा है कोरोना वैश्विक महामारी के इस दौर में ये सोशिल डिस्टन्सिंग ये बहुती जादा आवशक है और कारगर भी है हमारा संकल्प और संयम इस वैश्विक महामारी के प्रभाव को कम करने में बहुत बड़ी भूमी का निभाने वाला है और इसलिए अगर आपको लगता है कि आप ठीक है आपको कुछ नहीं होगा आप ऐसे ही मार्केट में घुनते रहेंगे सरकोपर जाते रहेंगे और कारोना से बचे रहेंगे मैं समयता हूँ यह सोच सही नहीं है ऐसा करके आप अपने साथ और अपने प्रिये जनों को अपने परिवार के साथ अन्याय करेंगे इसलिए मेरा सभी देशवासियों से यह आगरह है कि आने वाले कुछ सब्ता तक जब बहुत जरूरी हो तभी अपने घर से बहार निकले जितना संबव हो सके आप अपना काम चाहे बिजनेस से जुड़ा हो आफिस से जुड़ा हो हो सके तो अपने घर से ही करे जो सरकारी सेवाओं में है अस्पताल से जुड़े है जनप्रतिनी दी है जो मिडिया कर्मी है इनकी सक्रियता तो आवशक है लेकिन समाज के बाकी सभी लोगों को खुद को बाकी भीड़भार से बाकी समारों से आईसोलेट कर लेना चाहिए मेरा एक और आग्रह है कि हमारे परिवार में जो भी सीनियर सिटिजन्स हो साट पैंसर्ट वर्स की आयू के उपर के व्यक्ति हो वो आने वाले कुछ सब्ता तक अचित नहीं होगी लेकिन मैं आपको बताना चाहता हूं मैं जो जब छोटा था उस समय हम अनुभव करते थे उस समय जब युद्ध की स्थिती होती थी तो गाउं गाउं ब्लेक आउट किया जाता था शिशे पर भी कागज लगा दिया जाता था बंद लाइट बंद रखी जाती थी लोग रात भर चौकी करते थे और युद्ध न न हो तो भी साल में एक दो भार तो वहां के जो नगरपाली काई होती थी वो जागुरू को करके ये ब्लेक आउट का डिल भी करवाती थी लोगों का आदत बनी रहे इसके इसके लिए प्रयास करती थी और इसलिए मैं आज प्रतेग देशवासी से एक और समर्थन माँग रहा हूँ ये हैं जनता कर्फ्यू जनता कर्फ्यू यानि जनता के लिए जनता द्वारा खुद पर लगाया गया कर्फ्यू इस रविवार याने दो दिन के बाद 22 मार्च को 22 मार्च रविवार को सुबे 7 बजे से रात 9 बजे तक सभी देशवास्यों को जनता कर्फ्यू का पानन करना है इस जनता कर्फ्यू के दर्म्यान कोई भी नागरीक गरों से बहार न निकले न सडक पे जाए न महले में या सोसाइटी में इकत्रे हो अपने घरों में ही रहे हां जो आवशक सेवाओं से जुड़े हुए हैं उनको तो जाना ही पड़ेगा तो उनका बहुत बड़ा दाई तो होता है लेकिन एक नागरीक के नाते न हम जाए और हम देखने के लिए भी न जाएं साथ्यों 22 मार्ज को हमारा यह प्रयास हमारे आत्मसंयम देश हित्मे करतेव्य पालन के संकल्प का एक मजबूत प्रतीक होगा 22 मार्ज को जनता कर्फ्यू की सफलता इसके अनुभव हमें आने वाली चुनोत्यों के लिए भी तैयार करेंगे मैं देश की सभी राज्य सरकारों से भी आगरे करूँगा कि वो जनता कर्फ्यू का पालन कराने का नित्रुत्व करें हमारे देश में कई संगठन है NCC है NSS है कई उवा संगठन है Civil Society है खेलकुत के संगठन है कई प्रकार के संगठन है धार्मिक संगठन है सामाजिक संगठन है सब कोई सबसे मैं अनुरोद करूँगा कि अभी से लेकर रविबार तक इस जमता कर्फ्यू का संदेश लोगों तक पहुंचाएं लोगों को जागरुक करें आप ये भी कर सकते हर दिन दस नए लोगों को फोन करके आप इस वैश्विक महामारी के समन्द में नागरिक को करने वाले काम जनता कर्फ्यू की बात उनको समझाएं उनको बताएं मेरे प्यारे देश्वासियों ये जनता कर्फ्यू एक प्रकार्चे हमारे लिए भारत के लिए एक कसोटी की तरह होगा ये कॉरोना जैसी वैश्विक महामारी के ख़़ाब लड़ाई के लिए भारत कितना तयार है ये देखने और परेखने का भी समय है आपके इन प्रयासों के बीच जनता कर्फ्यू के दिन 22 मार्च को रविवार को ही मैं आप से एक और सहीयोग चाहता हूँ साथियों पिछले दो मेहनों से लाखों लोग अस्पतालों में एरपोर्ट पर दप्तरों में शहर की गलियों में दिन रात काम में जुटे हुए हैं चाहे डॉक्टर हो नर्सीस हो हस्पिटल का स्टाफ हो सफाई करने वाले हमारे भाई बहन हो एरलाइन्स के कर्मचारी हो सरकारी कर्मचारी हो पुलीस कर्मी हो मीडिया कर्मी हो रेलिवे बस आटो रिक्षा की सुविदा से जुड़े लोग हो होम डिलिवरी करने वाले लोग हो ये लोग अपनी परवा न करते हुए दूसरों की सेवा में लगे हुए है आज की परिस्तितियां देखें तो ये सेवाएं सामान्य नहीं कही जा सकती आज खुद भी इनके संक्रमित होने का पूरा खत्रा मोल लेते हैं बावजुद इसके ये अपना करतव्य भी निभा रहे हैं हर किसी की सेवा करने का प्रयास कर रहे हैं ये अपने आप में राश्ट रक्षक की तरह कोरोना महामारी और हमारे बीच में एक शक्ति बनकर के खड़े हैं देश ऐसे सब छोटे बड़े व्यक्तियों का संगठनों का कृतग्या है मैं चाहता हूँ कि 22 मार्च रविवार के दिन हम ऐसे सभी लोगों को धन्यवाद अर्पित करें और धन्यवाद कर अर्पित करने का तरीका भी देश के एक एक व्यक्ति को जोड सकता है रविवार को यहने जन्ता करिफ्यू के दीन शाम को ठिक पांच बजे हम अपने घर के दरवाजे पर खड़े होकर या बालकनी में या खीड़कियों के सामने खड़े होकर पांच मिनिट तक रविवार को शाम को पांच बजे पांच मिनिट तक ऐसे लोगों का आभार व्यक्त करें और आभार कैसे व्यक्त करेंगे ताली बजा करके थाली बजा करके गंटी बजा करके हम उनके प्रती अपनी कृतग्यता व्यक्त करें उनका होसला बढ़ाएं उनको सेल्यूट करें पूरे देश के स्थानिय प्रसासन से भी मेरा आग्रह है कि 22 मार को 5 बजे साहरन की आवाज से इसकी सुचना लोगों तक पहुंचाए सेवा पर्मो धर्म के हमारे समस्कारों को मानने वाले ऐसे देशवास्यों के लिए हमें पूरी स्रद्धा के साथ अपने भाव व्यक्त करने चाहिए साथियों संकट के इस सबय में आपको ये भी ध्यान रखना है कि हमारी आवशक सेवाओं पर हमारे हॉस्पिटलों पर दबाव बढ़ना नहीं चाहिए ताकि हमारी हॉस्पिटल की व्यवस्थाओं को हमारे डॉक्टरों को हमारे परामेडिकल स्टाप को इस महामारी के लिए प्रात्विक्ता देने की सुविदा बने और इसलिए मेरा सभी देशवास्यों से आगर ये भी है कि रूटिंग चेवकप के लिए अस्पताल जाने की हमारी जो भी आदत रही हो उससे बचना चाहिए जितना बच सके बचना चाहिए आपको बहुत जरूरी लग रहा हो तो अपनी जान पहचान वाली डॉक्टर आपके फैमिली डॉक्टर या अपने रिस्तेदारी में जो डॉक्टर हो उनसे फोन कर फोन पर ही उनसे आवशक सला ले ले अगर आपने इलेक्टिव सरजरी जो बहुत आवशक नहो ऐसी सरजरी कि उसकी कोई डेट ले रखी है तो मेरा आगर है कि इसे भी आगे बढ़वा दें एक महिना बयात की तारीख ले दें साथियों इस वैश्वीक महमारी का अर्थ वबस्ता पर भी व्यापक प्रभाव पड़ रहा है कोरोना महमारी से उत्पन हो रही आर्थिक चुनोतियों को ध्यान में रखते हुए सरकार ने भारत सरकार के वित्तमत्री के नेत्रूत में फाइनास मिनिस्टर के नेत्रूत में सरकार ने एक कोविड नाइंटीन एकनॉमिक रिस्पॉंस टास्क फोर्स इसके गठन का फैसला लिया है यह टास्क फोर्स साहरे स्टेक होलर से नियमित संपर्ग में रहते हुए फिडबेक लेते हुए हर परिस्थिति का आकलन करते हुए निकड भविशमय फैसले लेगी यह टास्क फोर्स यह भी सुनिस्चित करेगी कि आर्थिक मुश्किलों को कम करने के लिए जितने भी कदम उठाये जाएं उन पर प्रभावी रुप से अमल हो निश्चित तोर पर ये महामारी ने देश के मध्यमवर्क निम्न मध्यमवर्क और गरीब के आर्थिक हितों को भी गहरी ख्षति पहुँचाय दी है संकड के इस समय में मेरा देश के व्यापारी जगत उच्च आयवर्क से भी आगर हैं कि अगर संभव है तो आप जिन जिन लोगों से सेवाएं लेते हैं उनके आर्थिक हितों का ध्यान रखे हो सकता हैं आने वाले कुछ दिनों में ये लोग दपतर ना आप आएं आपके घर ना आप आएं ऐसे में उनका वेतन न काटे पूरी मानवियता के साथ संवेदन सिलता के साथ फैसला ले हमेशा याद रखिएगा उन्हें भी अपना परिवार चलाना है अपने परिवार को बिमारी से बचाना है मैं देश वासियों को इस बात के लिए भी आस्वस्त करता हूँ कि देश में दूद खाने पिने का सामान दवाईयां जीवन के लिए जरूरी ऐसी आवश्चक चीजों की कमी ना हो इसके लिए तमाम कदम उठाए जा रहे हैं यह सप्लाए कभी रोका नहीं जाएगा इसलिए मेरा सभी देश वासियों से याग्रह है कि जरूरी सामान कि संग्रह करने की होड न लगाएं आप पहले जैसे करते हैं वैसे ही सामान नुपसे ही खरिदारी करें पैनिक बाइंग यह कता ही ठिक नहीं है उसको न करें साथियों पिछले दो महिनों में 130 करोड भारतियों ने देश के हर नागरिक ने देश के सामने यह जो संकट आया है उस संकट को देश वासियों ने अपना संकट माना है भारत के लिए समाज के लिए देश वासियों से जो बन पड़ा है हर किसी ने किया है मुझे भरोसा है कि आने वाले समय में भी हम सभी देश वासि अपने कर्तवियों का अपने दाइत्वों का इसी तरह निर्वाह करते रहेंगे हाँ मैं मानता हूँ कि ऐसे समय में कुछ कठिनाईयां भी आती है आशंकाओं और अप्फाओं का वातावरन भी प्यता होता है कई बार एक नागरिक के तौर पर हमारी अपेक्षाएं भी पूरी नहीं हो पाती फिर भी ये संकट इतना बड़ा है और वैश्विक है एक देश भी दूसरे देश को मदद नहीं कर पा रहा है ऐसी स्थिति में सारे देशवास्यों को इन दिक्कतों के बीच द्रड संकल्प के साथ इन कठिनाईयों का मुकाबला करने कई भी आवशक्ता है साथियों हमें अब वी अपना सारा सामर्थ खुद को बचाने के लिए कोरोना से बचने के लिए ही प्रात्फिक्ता देनी है आज देश में केंद्र सरकार हो राज्य सरकारे हो स्थानिय निकाय हो पंचायते हो जन प्रतिनिदी हो या फिर सिबिल सुसाइटी हर कोई अपने अपने तरीके से इस वैश्विक महामारी से बचने में अपना योगदान दे रहा है आपको भी अपना पूरा योगदान देना है यह आवश्विक महामारी के इस वातावर्ण में मानव जाती विजई हो भारत विजई हो मेरे प्यारे देश्वासियों कुछ दिन में नवरात्री का परवा आ रहा है यह शक्ति उपासना का परवा है भारत पूरी शक्ति के साथ आगे बढ़े इस संकल्प को ले करके आवश्चक संयम का पानन करते हुए आओ हम भी बचें देश भी बचाएं जग को भी बचाएं फिर एक बार मैं आग्रह करूंगा जनता कर्फ्यू के लिए मैं आग्रह करूंगा सेवा करने वालों का धन्यवाद करने के लिए आपका भी बहुत बहुत धन्यवाद बहुजन समाज से जोड़ी हर खबर जानने के लिए सबस्काइब करें दशोद्र और बेल आइकन दबाना ना भूलें